हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Jharkhand ka famous recipe. तो मैं आज बनाने जा रही हूँ dhuska. तो dhuska बनाना बहुत ही आसान है और ये Jharkhand ka famous recipe है। तो आज मैं इसके साथ खाने के लिए आलू और टमाटर का सब्ज़ी भी बनाऊंगी। या तो आप आलू चना की भी सब्ज़ी के साथ इसे खा सकते हैं, खाने में बहुत ज़्यादा testy लगता है। तो शुरू करती हूँ इस recipe को बनाना। तो यहाँ पर हमने चावल दाल को पहले से भिगो कर रखा था और ये अच्छे से फूल गया है। तो मैंने नॉर्मल चावल जो डेली यूज करते हैं बस वही चावल को मैंने भिगोया है। तो यहाँ पर मैंने चावल एक कटोरी लिया है, आधा कटोरी मैंने चना का दाल लिया है। तो इसमें आप चाहे तो उड़द का दाल भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ उड़द का दाल नहीं डाला है। तो अच्छे से फूल गया है तो इसका पानी मैंने निकाल लिया है और इसे मिक्सी में मैंने डाल लिया है। तो इसमें हम डालेंगे दो हरा मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। और इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल बिल्कुल इसे महीन पेस्ट तैयार करेंगे। इडली डोसा का जो पेस्ट तैयार करते हैं बिल्कुल इस तरह से। तो यहाँ पर हमने इसे पीस लिया है। तो इसे हम ढक्कन खोल लेते हैं और इसे हम आपको चम्मच से दिखाते हैं। ये देखिए, बिल्कुल मैं ये पतला पेस्ट मैंने तैयार किया है। तो इसे हमने एक बाउल में निकाल लिया है और इसमें हम डालेंगे एक छोटे चम्मच से हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने गोलकी जीरा का पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाला है। तीखा आप अगर ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा और लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार मैंने यहाँ नमक डाला है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा खड़ा जीरा डाला है और इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं। इसमें बिल्कुल पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, बिल्कुल ये गाढ़ा इसी तरह का हमें पेस्ट चाहिए। तो यहाँ पर ही हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो इसे हम 10 मिनट के लिए ढक्कन से ढक देते हैं ताकि ये फूल जाए। तो यहाँ पर हमने कुकर को गर्म होने के लिए रख दिया है। यहाँ पर हमने दो आलू को छिलका निकालकर चार भागों में काट लिया है और एक मैंने प्याज को लंबे टुकड़ों में काटा है। और यहाँ पर मैंने दो लाल मिर्च लिया है, दो मैंने तेज़पत्ता लिया है और यहाँ पर मैंने एक टमाटर को बारीक टुकड़ों में काट लिया है और यहाँ पर मैंने दरदरा लहसुन को कूट लिया है। इसके जगह आप लहस-, अदरक लहसुन का भी पेस्ट डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल डाला है। तेल हमारा गर्म हो गया है, तब हम इसमें जीरा डालेंगे और इसमें हम तेज़पत्ता और लाल मिर्च भी डालेंगे।
तो इसमें हम डालेंगे दरदरा कुटा हुआ लहसुन और अच्छे से मिला लेते हैं ताकि लहसुन थोड़ा पक जाए। अब हम इसमें डालेंगे प्याज और आलू और अच्छे से मिला लेते हैं। तो इसे हमें दो तीन मिनट तक मिलाकर भूंज लेना है। तो यहाँ पर दो तीन मिनट हो गया है और सब्ज़ी भी हमारा अच्छे से भुंजा गया है। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ गोलकी जीरा का पाउडर डाला है। और सबको हम अच्छे से मिला लेते हैं मसालों को। तो यहाँ दो तीन मिनट फिर से हो गया है और मसाला भी अच्छे से भुंजा गया है। तो इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और एक गिलास मैंने पानी डाला है और अच्छे से हम मिला लेते हैं। इसमें हम बारीक कटा हुआ इसमें टमाटर है। अब हम ढक्कन को लगा लेते हैं और दो सीटी आने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा घोल भी फूल गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग पाउडर और अच्छे से हम मिला लेते हैं। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप इसमें इनो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसे मिला लिया है। तो मैंने यहाँ पर चुटकी भर हींग डाला है और इसे भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। हींग से इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। यहाँ पर हमने अच्छे से इसे मिला लिया है। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। तो इसमें मैंने तेल डाला है। तेल हमारा गर्म हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से एक ही जगह पर इसमें हम डालेंगे। जितना कढ़ाई में अटेगा उतना ही हम इसमें डालेंगे। तो ये ऊपर से हो गया है तो अब हम इसे दूसरी तरफ पलट लेते हैं और इसे हम इस तरह उलट पुलट कर हम गोल्डन ब्राउन होने तक इसे तल लेंगे। तो यहाँ पर ये गोल्डन ब्राउन का हो गया है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारे धुस्के तैयार कर लेंगे।
तलते वक्त आप ध्यान रहे कि इसे मीडियम गैस पर ही आप पकाएँ। तो यहाँ पर हमारा आलू टमाटर का सब्ज़ी भी बन गया है। तब हम इसे थोड़ा सा मिला लेते हैं। तो इसे हम चम्मच से इस तरह से दाब दाब कर मसल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से मसल लिया है और इसमें मैंने बारीक कटा हुआ धनिया डाला है। अब हम आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो इसे आप टमाटर आलू के सब्ज़ी के भी साथ खा सकते हैं या तो आप चना आलू के सब्ज़ी के साथ भी इसे खा सकते हैं। खाने में बहुत ज़्यादा testy है तो इस recipe को आप घर पर ट्राई करें। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल का सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.